नमस्कार, मैं ईशान कपूर, the earth news में आपका स्वागत है। शेरे कश्मीर वीरता अवार्ड का नाम बदलने पे नेताओं के बयान आ रहे हैं, इसी पे हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर के B J P senior leader Munish Sharma ji. Sir, आपका स्वागत है the earth news पे।
धन्यवाद।
सर, जैसे कि शेरे कश्मीर वीरता अवार्ड का नाम चेंज करके जम्मू कश्मीर मेडल कर दिया गया, इस पे कुछ नेताओं का बयान भी आ रहे हैं, जैसे कि आप जानते हैं, इस पे क्या कहेंगे सर?
देखिए, शेर कश्मीर वीरता अवार्ड का नाम जो आपने कहा कि चेंज करके जम्मू कश्मीर पुलिस अवार्ड कर दिया गया है, मैं खासकर सरकार के इस जो उन्होंने कदम उठाया है इसका स्वागत करता हूँ। देखिए, जो भी वीरता के अवार्ड है वो ऐसे पुरुषों के नाम पे होने चाहिए जिनका इतिहास में कोई नाम रहा हो और जिन्होंने देश के लिए कुछ ना कुछ किया हो, अपना योगदान दिया। और मैं ये मानता हूँ सरकार ने ये जो कदम उठाया है, मेरा मेरा तो ये आपने अगर मेरी कोई पूछो ये मानना है कि ये कदम बड़ी देर से उठाया गया है, ये तो बहुत समय पहले हो जाना चाहिए था। और पुलिस के जो जवान जो अपनी शहादतें देते हैं इस देश के लिए, इस देश के लिए हमेशा जीते मरते हैं, और उनका जो उनको वीरता का जो पुरस्कार है वो ऐसे लोगों के नाम पे होना चाहिए जिन्होंने अपने जीवन में कुछ दिखाया कि वीरता होती क्या है। और मैं ये मानता हूँ जो जो सरकार ने कदम उठाया है ये सराहनीय है और प्रशंसा योग्य है। मेरा ये मानना है कि जम्मू कश्मीर का हर नागरिक इसका स्वागत करता है। हम सरकार के इस कदम के साथ हैं, उसका स्वागत करते हैं।
सर, वहीं पे कहा जा रहा है कि श्रीनगर में अल्ताफ बुखारी,
जी
कई लोग कह रहे हैं कि वो बीजेपी स्पॉन्सर्ड है और वहां से अब्दुल्ला युग खत्म करना चाहते हैं,
जी
इसमें क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा नहीं है, बीजेपी स्पॉन्सर कुछ नहीं है। जहां तो ऐसा माहौल कुछ लोग कुछ नेता क्रिएट करना चाहते हैं कि जो भी कोई देशभक्ति की बात करेगा, राष्ट्रभक्ति की बात करेगा, उसको बीजेपी के साथ जोड़ा जाता है। और जो भी आप देखें, लेकिन मेरा ये मानना है कि जिन दो तीन परिवारों ने पिछले पचास साठ साल से लोगों को लूटा है, लोगों तक उनके विकास कार्य पहुंचने नहीं दिए, लोगों तक मूलभूत सुविधाएं पहुंचने दी, तो मेरा भी ये मानना है कि वाकई उनका इस राजनीति में रहने का कोई फायदा नहीं। वो चाहे अब्दुल्ला परिवार हो, मुफ्ती परिवार हो, मैं ये कहता हूं कि वहाँ आम लोगों का परिवार जो आगे आना चाहिए, एक आम गरीब किसान मजदूर ऐसे लोगों का परिवार आगे आना चाहिए जिन्होंने जो वाकई में ही जिन्होंने गरीबी देखी है। इन्होंने गरीब लोगों के नाम पे हमेशा कश्मीर के लोगों को लूटा है। और मैं अल्ताफ बुखारी हो या उनके जैसे कई ऐसे लोग जो आज कश्मीर में निकल के बाहर आ रहे हैं, आज देश के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े हो रहे हैं। आपने अभी बेग साहब का बयान सुना, ऐसे हसन मीर साहब का सुना, ऐसे कई नेता हैं जिनको आज दिख रहा है कि इन दो तीन परिवारों ने लगातार कश्मीर की जनता को लूटा है और आज इन्होंने एक मन बनाया है इन लोगों ने कि हम लोगों के बीच में जाएंगे। हमने देखा है छोटी छोटी जगह ऐसे नेता जा रहे हैं, लोगों को समझा रहे हैं कि हिंदुस्तान जब दफा तीन सौ सत्तर से कितना नुकसान आम नागरिक का हुआ जम्मू कश्मीर के, इनके अपने बच्चे विदेशों में पढ़ रहे हैं और दूसरे लोगों के और गरीब लोगों के बच्चों के हाथों में पत्थर पकड़ा रहे हैं। ऐसा जब आम लोगों को आज महसूस हो रहा है, आज इसीलिए आप देखेंगे, आज मैंने एक वीडियो भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट से जो है वो अपलोड की है, जहाँ छोटे छोटे बच्चे आज देश के तराने गा रहे हैं, मेरा देश मेरा वतन, ऐसे तराने जो है कश्मीर की गलियों में आज गूंज रहे हैं। आज हमने छब्बीस जनवरी के दिन देखा कश्मीर के छोटे छोटे बच्चे जो तिरंगा झंडा हाथ में लेके सड़कों में निकले हैं। हर जो पंचायत लेवल पे आज तिरंगा झंडा कश्मीर में फहराया गया है और ये सिर्फ वही है जो तीन सौ सत्तर के पैंतीस के कारण इन्होंने जो Jammu Kashmir के लोगों को बेवकूफ बनाया था। आज हम मोदी जी का स्वागत करते हैं, जिन्होंने अमित शाह जी का स्वागत करते हैं, जिन्होंने ये एक बहुत बड़ा कलंक जम्मू कश्मीर के माथे से हटाया है और आज कश्मीर का हर नागरिक जो है वो भारतवासी बन के आगे आ रहा है। रही बात अल्ताफ बुखारी साहब की, या उनके और जो वैसे नेता हैं, मैं उनका भी स्वागत करता हूं जो एक राष्ट्रीय पद्धति को बनाते हुए आज राष्ट्रीयता के रास्ते पे आगे बढ़े हैं और कश्मीर के जो मैं कहता हूँ बच्चे हैं, कश्मीर के लोग हैं, आज उनको समझा रहे हैं कि
अगर हम वहीं पे कश्मीर के बच्चों की या यूथ की बात करें, वो कहीं ना कहीं भटके हुए हैं, उनके लिए क्या मैसेज रहेगा?
देखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से, मैं आपके चैनल का भी धन्यवादी हूं, मैं आपके चैनल के माध्यम से कश्मीर के नौजवानों को एक संदेश देना चाहता हूं कि आइए देश के विकास के लिए, कश्मीर के विकास के लिए, अपनी पंचायत के विकास के लिए हम सब आगे आए। और मैं मैं देख रहा हूं कि आने वाले जो पांच साल हैं इसमें एक सुनहरा भविष्य Jammu Kashmir के लोगों का देख रहा हूं, जहां दंगा मुक्त, बेरोजगारी मुक्त ऐसा प्रदेश ये बनने वाला है जो विकास ही विकास हर जगह हमें दिखेगा। और मोदी जी का जो एक नारा है जिसको लेके उन्होंने शुरुआत की थी, सबका साथ सबका विकास, और आज मैं देख रहा हूं कश्मीर की गलियों में वो सबका साथ सबका विकास जो है आज सबके विश्वास में तब्दील हो रहा है। ये एक बहुत बड़ी चीज चेंज जो है हम कश्मीर की गलियों में देख रहे हैं और आने वाला सुंदर भविष्य, उज्जवल भविष्य कश्मीर के नौजवानों का हम इस देश के साथ खड़े होकर देख रहे हैं।
चलिए, शुक्रिया। ये थे हमारे साथ senior leader B J P Munish Sharma ji. धन्यवाद।